Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So जितने भी ऐसे कैंडिडेट जो 2025 पीजी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और प्लान कर रहे हैं जेएनयू में एडमिशन लेने का, तो उनके अभी भी कुछ कुछ बेसिक क्वेश्चंस हैं regarding the examination pattern, question structure. तो इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। सो, जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो 2025 में आप लोग आप पीजी का एग्जाम दे रहे हैं सीयूईटी का, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जेएनयू का जो एडमिशन होता है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए आपको सीयूईटी का एग्जाम देना पड़ेगा। अब जो है जेएनयू कोई अलग से कोई सेपरेट एग्जाम नहीं कंडक्ट करा रही है, तो सीयूईटी का एग्जाम होता है और इसी में जो इस आपके स्कोर्स आएंगे उसी के थ्रू आपको जेएनयू में एडमिशन दिया जाएगा। तो इसका क्वेश्चन पैटर्न क्या है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी क्वेश्चन था कि सर हम लोग कितने सब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन क्या होता है, कौन क्या जिस सब्जेक्ट में हम लोगों ने ग्रेजुएशन किया है उसी सब्जेक्ट में हम लोगों को अप्लाई करना होता है। तो इस वीडियो में हम लोग जो है वो सारे चीज़ों के बारे में सेपरेटली डिस्कस कर लेंगे। सो, यहाँ पे आप देख पाइएगा ये ओरिजिनल आपका जो है जो सीयूईटी का एग्जाम पैटर्न होता है, जो सीयूईटी की तरफ से डिटेल शेयर किया जाता है, इसी चीज़ को हम लोगों ने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया है। सो, सबसे पहले अगर हम लोग CUET PG के एग्जाम की बात करते हैं तो इसमें आप मैक्सिमम फोर पेपर्स ही चूज कर सकते हैं। मतलब आप एक बार में चार डिफरेंट एग्जाम्स दे सकते हैं चार डिफरेंट सब्जेक्ट के लिए। सो, आप एक जो सिंगल आपको सीयूईटी का एक सिंगल फॉर्म फिल करना है, ये नहीं कि आपने चार अलग अलग फॉर्म फिल कर दिया उसमें आपके जो है रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा। आपको एक ही एग्जाम का फॉर्म फिल करना है और उसमें आप एक से ज़्यादा एक भी चूज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ सिंगल पेपर नहीं दे सकते, सिंगल पेपर का भी आप एग्जाम दे सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे कोई भी जनरल टेस्ट सभी पेपर के साथ नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम पहले की बात करते हैं तो पहले क्या होता था कि पार्ट ए होता था और पार्ट बी होता था। पार्ट बी, पार्ट ए आपका जो है ये जनरल होता था और ये आपका डोमेन होता था, डोमेन। अब क्या है कि आपका पार्ट ए हट गया है और सिर्फ और सिर्फ पार्ट बी रहेगा। अब नेक्स्ट आता है कि यहाँ पे कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे। सो, यहाँ पे जो चीजें आपको देखने वाली बात है, the question paper will have 75 question, यानी आपके सिर्फ और सिर्फ 75 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये 75 क्वेश्चन टोटल कितने मार्क्स के होंगे ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो, यहाँ पे पर करेक्ट क्वेश्चन आपको जो फोर मार्क्स मिलता है और नेगेटिव मार्किंग माइनस वन है। सो टोटल अगर आप इसको कैलकुलेट करते हैं तो ये आपके 300 मार्क्स के हो जाते हैं। जो टोटल एग्जाम होगा ये 300 मार्क्स का होगा। अगर हम टोटल टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं तो टाइम ड्यूरेशन यहाँ पे 105 मिनट्स है, यानी एक घंटा और 45 मिनट हो जाता है। सो 75 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपके पास 105 मिनट है।
अब बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेश्चन ये भी होता है कि सर जो मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन है वो क्या होता है। तो अगर मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन की बात हम लोग करें तो देखिए सारे जो है एक्सेप्ट यहाँ पे आपको मेंशन कर दिया गया है, तो यहाँ पे आपको humanity, sciences and common papers will be bilingual, यानी इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा। लेकिन जो लिंग्विस्टिक के पेपर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज की बात करते हैं, एक्सेप्ट लिंग्विस्टिक, लिंग्विस्टिक आपका इंग्लिश में होगा, लेकिन जो बहुत सारे लैंग्वेज के पेपर्स हो जाते हैं, फॉर एग्जांपल हिंदी, तो वो सिर्फ हिंदी में होगा, जो संस्कृत होता है, उर्दू होता है, वो उसी लैंग्वेज में होगा। उसके अलावा आपके जो एमटेक एंड हायर साइंसेस हैं उसके पेपर्स जो हैं सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में होंगे। जो एग्जामिनेशन है वो आपका थ्री शिफ्ट में होगा और English version of the question except will be taken as final. तो बहुत बार ऐसा भी हो जाता है कि Question Paper में कुछ डिस्क्रिपेंसीज हो जाती है, तो वहां पे सीयूईटी ने पहले ही क्लियर कर दिया है जो English version of the paper होगा वही फाइनल होगा। तो ये बेसिकली उन सब चीज़ों के लिए है जो आप बोल सकते हैं जहाँ पे बाइलिंगुअल एग्जामिनेशन होता है। सो इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट्स की अगर हम लोग बात कर लेते हैं, सो uh, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग बात करते हैं सोशल साइंसेस में, तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, आपका इकोनॉमिक्स, सोशोलॉजी, ठीक है, तो ये सारे ऐसे सब्जेक्ट हो जाते हैं जिसके Question Paper आपके बाइलिंगुअल होंगे। सो, जितने भी स्टूडेंट ऐसे हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनका पहला क्वेश्चन यही था कि सर एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में पता नहीं चल रहा है, तो ये अब आपको एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा। इसके अलावा भी आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप लोग 8448878849 पे कॉल या मैसेज करके आप जो है सारा डिटेल्स ले सकते हैं, आपको सारा डिटेल्स दिया जाएगा। एग्जामिनेशन रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं। So thank you and we wish you all the very best.